बोरला को मेक्सिको या डेनमार्क वहां से उपलाती हैं और देश में एक ऐसा उपादन का इर्थिमान रचा जाता है जो आज भीर कोड़े है आजादी के वक्त दूद हमारे पास नहीं होता था दूद का पाउदर इंपोर्ट होता था आप करना कर सकते हैं आयाद होता था उ इस हालत में छोड़ गए थे और दो हजार आते आते जो गुजरात में अमूल अनुलर्ण होता है तो हम दुनिया की सबसे बड़े दूदर पाज़त देश बने जाते हैं यह होता है यूजिना के अजारा पर और नेटाओं अगर आपके पास विजन नहीं है अगर आपके पास दुरुष्टी नहीं है तो आप देश को आगे नहीं दे जा सकते हैं 1937 में दस परस पहले योजना आयोग का गठन हुआ था पैने कमिशन का सोचिए हमारे निताओं में यह सोचा था कि जब देश आजाब होगा तब हम किस तरह से डेवलाप्मेंट करेंगे और नेता उन्होंने नहीं देश दिया है कि आप भारत के विखास की आने वाले पचास वर्शों का एक खाका खींचे और जो रिपोर्ड टेहनों जी ने बनाई वो रिपोर्ड उसके आधार पर देश 25 आजादी पाने के बार 25 बरस तक आवे बढ़ता रहा है कि कृष्य उत्पादन सबसे टॉक प्रियारटी पर थला और जम किसांओं की बात करते हैं आख्मतियाओं की बात करते हैं किसांओं की और कि ने दृतर ₹श दाजीतिक नेत्रत हो था जो हमको अंधेरे में रौशनी tipo चरणी सामनें था आपको भदाऊ और अगरे कैसी हाँ गती हमारी इंग्रेज छोड़ते गई थे अथारा सो 5 index में हमारा जो हमारी में कॉक्तिन थे हमारा जो तो कुई विदर्व आपका इलो लाखा है यह भी लाका बड़ा कपड़ा उद्यों का बड़ा केंद्र रहा है गड़ रहा है का पास अगर रहा है एक जमाने में 1835 याने करीब करीब पौने 200 साल पहले हमारे कपड़ों ने हिंदोस्तान में बड़े कपड़ों ने पूरे योड़ोप की एकोनोमी चौपड़ कर दी थी आपको पता है और वहां संसदों में चर्चा होता था कि अगर हमारे बड़ताने बैठ जाएंगे अगर हिंदोस्तान क पर कपड़ा माते रहे था 1835 में एक गोरी में के पास एक रुमान विलिया जो भारत का बरह होगा था उसको असी पाउन जुर्माना देना पड़ा था 1835 में आप अंदाजर कर सकते हैं तो हमारी और हमारे देश की मश्बूत हालत को किस तरह हमें कमजूर किया लिए ये एक लंबी शडेंदर की कहानी है आज हमेर वो एक अलग विशह है कभी मैं आपको उसकी कहानी सुलाओंगा लेकिन जो मैं आपको बात कहरा हूं कि फिर क्या हुआ अगर हम आज इस अभागार में इस औरिटोरियों में इस बात पर चिंता कर गए हैं कि लिडर्शिप क्राइसि है तो वो क्या है आज का नेता नेता बनने के लिए नेता बनता है पहले लोग अपनी ही कारियों से हम उनको दिल में बिठाते थे अपने सिर्फ में बिठाते थे और नेता बन जाते थे आज नहीं होता है आज नेताओं को देखते कैसे होता है युग को मुझे को होप में देता है वो मुझे को होप में देता है त्लबार साला लो फैरा मैं उसकी जंग रटा हूँ मैं बस === अप्यार जो फैरा ये दालेता हूं और उनके साथ के लोगों का इसकी तक्लीफ और दर्व कबद की बयानी है वो मुझको हुक्म देता है सिबस अलार जो फैरा उसकी जंग लड़ता हूं नबस अप्यार जो फैरा उसे हर शक्स को अपना बनाना हूँ आता है मगर वो खुद किसी का नहीं है भुश्यार जो ख्यारा आज के लीडर की परिभाशा ये है और इसी लिए आज जब लीडर वहियां करते हैं अगर मैं नल को हूँ का आप लोगों से बहुत ही विनम्र माफीद के साथ कि गाड़ियां लगाई जाती है जिस राज़्य में सर्कार होती है वहां सर्कारी डिपार्टमेंट को गाईयां अरेंज करते हैं उनको लंच पैकेट दिये जाते हैं लोगों को आने के लिए और साथ में पांच सो रुपए का नोड़ दिया जाता है आज ऐसे प्राय जित लेता है अपने भी नहीं लगते और प्रायं भी नहीं लिक्ते क्योंकर हमारे बीस से लिख में हमने एसस हमारे बना लिया है कि वो जब वो बिकलते हैं तो अचानक हूंने एक ऐसा बगा वो तक कल तक हमारे बच्षे हुटे हैं वह जैसे ही बहुत गुसा भी हो और कर लेता है समझवता भी हो भैर वबस्ता से बहुत गुसा भी हो और कर लेता है समझवता भी हो जिन्दगी की दौर में भी है शरीक और कई वोड़ों पहे ठहरा भी हो जिन्दगी में हम सब आप 2018 के निदुस्तान में जी रहे हैं, हम सब अपने केरियर के रहे हैं, हम अपना सफर रोख नहीं सकते, किसी को एंजिनिर बनना है, किसी को डॉक्टर बनना है, किसी को कुछ और बनना है, लेकिन अटक भी जाते हैं, भटक भी जाते हैं, जिन्दगी की दौर में भी है शर परना भी। ये हमारे आज की जन्याओं का एक रूप है, तकलीप होती है, मैं ये नहीं गड़ता कि ये ये नहीं है, चलिए फेरे खेले लेकिन माईक नाम करना है तो हम लोग बात हैं कर सकते हैं एक पाकिस्तान के शायर हैं, उन्होंने अब अपमें से हज करना सुना हैं आपने, जैसे हम लोग चारधाम करते हैं, उसी करें से इस्लाम में हज की भी उतनी बड़ी पवित्रे इस्थान होती है और वहाँ एक रस्त होती है शैटान को कत्थर मालने को, शैटान को कत्थर मालने को बुराही को प्रदीड के रूप में हमारे नदर जो बुराहीया हैं वो तो कत्थर मालने को खत्म कर रहे हैं, जैसे आप विजयर जश्मी यह बनाते हैं, जो रावन को एक बुराही के तो पर हम देखते हैं कि तो उसके लिए उन्हें विखा कि हज अदा करने गया था ओम का लीडर कोई हज अदा करने गया था ओम का लीडर कोई संग वाली के लिए शैतान पर जाना पर तो संग वाली हैं वो पत्थर मांने की दुरत शैतान जनी गुराईयों कुरिकियों हमारे आपके अंदर जो मैं है उस पर संग वाली के लिए उसे शैतान कर जाना पड़ा और एक कंकर फेकने पर ये सदा आई उसे सदा भी आवाज आती है एक पत्थर उसने फेका एक कंकर फेकने पर ये सदा आई उसे अरे तुम थो अपने आदमी थे तुम को आकर ज्या हुआ तो पुर्बला आदते हम जिन्दी में कमाते क्या है प्रतिष्ठा है प्रतिष्ठा पद से नहीं मिल प्रतिष्ठा कुर्शी से नहीं मिल प्रतिष्ठा कार से नहीं मिलती और प्रतिष्ठा वो होती है जो समाज के दिल और दिमाग से निकलती है जो समाज के दिल और दिमा जब लोग आपो अपने सर्वे बिठाते हैं वो आपके काम होते हैं। आज अफसोस इसी बात का है कि जो नेता हैं, जो नीडर्स हैं, हमारा जो पॉलिटिकल सिस्टम है, वो इस बात की और इंगित करता है कि कहीं न कहीं कुछ गड़बर है, हम अगर यहां बैट के चिंता कर रहे हैं, तो इस बात की यह है कि हमारे नीडर्स के अंदर, हमारे नेताओं के अंदर यह धाड़ना बन गए अजीब सामन वाद, सामन वाद आप समस्ते हैं, फ्यूडल्सम समस्ते हैं, पहने नेता लोगों के लिए होते हैं। अब उनकी उमीर होती है कि मैं मंतरी हूँ, तो मैं जाओं कहीं, लोग मेरे पैट चुरें, मुझे बुद्धस्ता भेंट करें, मैं नीचे इको उनके देखूं। हैं, यह कोई आया, जिस आज ही मैं कबर पढ़ रहा था किसी एक कोई कार्कम नाकुस हो रहा था, कल, और वो फॉल की कुसियां खाली थी, तो बड़े जो राज़िता उसे महजूद थे, नाराज होके चलेगे। उस नाराज होके चलेगे। अरे आपका आकरशन होना चाहिए, महात्मा गांधी के लिए आपको कपा है। उस दौर में ना इंटरनेट था, ना मोबाइल था, ना टेलेविजन था, ना अख़बार थे, ना ट्रेन थे, ना फ्लाइट थे। और ये महात्मा गांधी के सभा होने वाली है, तो 40-40 किलोबीटर से दूर से लोग पैदर चलके आते थे। 5-4 बजे सुवरे निकलते थे, पोटली बान थे, दुपहरे के खाने की और देरलाब कर पहुंचने से, सत्तु बान के निकलते थे, गुड़ बान के निकलते थे, चपादियां भाइन रखते निकलते थे। प्रेंचन का नाम सुना है आप लोगने मुशी प्रेंचन बहुत बड़े राइटर लोगने और मुशी प्रेंचन की पत्मी जो थी वो महत्मा गांधी की सभास उने के लिए गाउं गाउं से महिनाओं को जोड़के पचास महिनाओं को जोड़के और पचीस किलो मिटर पैद क्या है वकूमत के लिए मैं समझता हूँ अवाम की ज़रूरत क्या है क्यों काम करना अगर आप काम नहीं करेंगे तो जरता की नजरों में आप आप चुटकुलों से हतकंडों से आप चिमगोईयों से जो रोगों के दिलों में जड़े नहीं बना सकते काम केवल भाशन से केवल नारिबासी से केवल जोठा बोलके केवल शबूफा चोड़के अगर आप जिन्दा रहना चाहेंगे तो माफ कीजे इस देश का नौजबान जिस देश का लोगतंत्र वापको मन्सूर करने के लिए तयाद नहीं है तहले जनाग कोई शबूफाउट चाहल दो फिर करका बोच कर यानी टेक्स